दोस्तों स्वागत है आप सबका income tax के एक और नए वीडियो में। Income from house property हम लोग पढ़ रहे थे, तो उसमें लास्ट वीडियो में हम लोगों ने ये देखा था कि किस तरीके से Annual Value को हम लोग डिटरमाइन करते हैं in case of self-occupied property. मतलब Self-occupied जब होती है प्रॉपर्टी तो Annual Value तो निल होती है, लेकिन कौन-कौन सी कंडीशन ऐसी फुलफिल करनी पड़ती है या किस किस केस में आपको निल Annual Value का बेनिफिट यहाँ पर मिलता है, तो वो हम लोगों ने पूरा का पूरा लास्ट वीडियो में यहाँ पर डिस्कस कर लिया था। अब इस वीडियो में हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं deductions from annual value of self-occupied property, मतलब कौन-कौन से डिडक्शन आपको क्लेम करने को मिलेंगे in case of self-occupied property, इसकी बात हम लोग करेंगे। और ये लास्ट वीडियो होगा इस पूरे के पूरे income from house property chapter का। अब देखिए, अगर आपको याद हो तो मैंने आपसे ये कहा था कि house property को हम लोग दो केसेस में यहाँ पर बांट करके पढ़ेंगे, एक होगा हम लोगों का Let out और एक होगा हम लोगों का Self-occupied। Let out के केस में हम लोगों ने एक वीडियो में बात करी थी कि किस तरीके से आप Annual Value को Let out property की Annual Value को आप किस तरीके से डिटरमाइन करते हैं, ये हम लोगों ने डिस्कस किया था। उसके बाद हम लोगों ने फिर डिस्कस किया था कि कौन-कौन से डिडक्शन आपको मिलते हैं Let out property में। इसके बाद हम लोगों ने ये बात करी थी लास्ट वीडियो में कि Self-occupied जब होती है तो Annual Value आपको किस तरीके से डिटरमाइन करनी है। इस वीडियो में अब हम लोग बात करेंगे डिडक्शन कौन-कौन से आपको मिलते हैं जब आपकी प्रॉपर्टी Self-occupied होती है, और ये करके हम लोगों का जो पूरा income from house property का चैप्टर है ये हम लोगों का यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। अब जो लास्ट वीडियो जितने भी थे अभी तक income from house property के, उन सबका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है इस वीडियो के, और सारे के सारे सीक्वेंस में यहाँ पर पड़े हुए हैं, तो अगर आप चाहें तो आप जाकर के यहाँ पर देख सकते हैं, चार वीडियोज़ यहाँ पर पड़े होंगे इसके, ठीक है। तो अगर आप सीक्वेंस में देखेंगे तो पूरा का पूरा आपका जो चैप्टर है वो यहाँ पर income from house property complete हो जाएगा। तो चलिए फिर अब हम लोग स्टार्ट करते हैं अपने टॉपिक को। अब देखिए, ये मैंने आपसे पहले भी डिस्कस किया था कि किस तरीके से आप लोग कंप्यूटेशन करेंगे of taxable income from self-occupied house property. तो ये मैंने आपसे लास्ट वीडियो में भी डिस्कस किया था, एक बार यहाँ पर भी आपको बता दे रहा हूँ। देखिए, ग्रॉस Annual Value हम लोगों की Self-occupied के केस में निल होती है। इसमें से हम लोगों को म्यूनिसिपल टैक्सेस हटाने के लिए मिलते नहीं है क्योंकि नॉट डिडक्टेबल होते हैं जब Self-occupied होती है। तो Annual Value जो निकलती है हमारी वो क्या होती है, निल होती है। तो निल Annual Value में यहाँ पर फिर उसके बाद जो हम लेस करते हैं अपने डिडक्शन, सेम वही Let out वाला इसमें भी होता है, लेकिन इसमें थोड़ा सा चेंज हो जा रहा है। डिडक्शन जो होंगे हमारे वो सेक्शन 24 में है, चाहे आप Let out की बात करो चाहे आप Self-occupied की बात करो। तो डिडक्शन सेक्शन 24 के अंडर में हम लोगों को दिए गए हैं। इसमें जो पहला डिडक्शन होता है वो हमारा होता है 30% of annual value, standard deduction for expenses के लिए हम लोगों को मिलता है। लेकिन अब अगर आप देखें तो Annual Value हम लोगों की क्या है, निल है, इसका मतलब क्या हो गई, जीरो हो गई। तो 30% अगर आप Annual Value यानी कि जीरो का अगर आप 30% निकालोगे तो वो भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो इस केस में जब Self-occupied property की हम बात करते हैं तो वहां पर ये 30% Annual Value वाला जो डिडक्शन है ये एप्लीकेबल नहीं होता। इसका मतलब ही नहीं बनता, लॉजिक ही नहीं बनता, क्योंकि ये तो जीरो होने वाला है, तो ये यहाँ पर एप्लीकेबल नहीं होता। एप्लीकेबल यहाँ पर कौन सा होगा, सिर्फ हमारा एप्लीकेबल होगा इंटरेस्ट ऑन लोन। जैसे हम लोगों ने वहाँ पर प्री पीरियड और पोस्ट पीरियड का जो इंटरेस्ट का डिडक्शन लिया था, वो यहाँ पर हम लोगों को सेम वही चीज़ मिलती है, बस वहाँ पर हम प्री का अलग लिखते थे, पोस्ट का अलग करके लिखते थे। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर हम लोगों का प्री और पोस्ट दोनों हम लोग ऐड कर देते हैं और यहाँ पर हम लोगों को मैक्सिमम लिमिट जो दी गई है वो तीस हज़ार और दो लाख रुपए तक की दी गई है। अभी आपको तीस हज़ार कब मिलेगी और दो लाख रुपए की लिमिट कब आपको मिलती है, तो इसके बारे में अभी मैंने आपको वीडियो में आगे बताया हुआ है, तो अभी हम लोग उसको आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर बस आप ये समझिए कि आपको सेक्शन 24 सब सेक्शन बी के अंदर वाला जो डिडक्शन है on interest on home loan taken for the purchase, construction और रिपेयर ऑफ द हाउस, ये आपको सिर्फ मिलेगा। और इसमें भी आपको लिमिट यहाँ पर फिक्स है कि या तो मैक्सिमम तीस हज़ार के लिए या फिर मैक्सिमम दो लाख के लिए। दूसरी चीज़ ये है कि जितना भी डिडक्शन आप क्लेम करोगे, सपोज आपने यहाँ पर क्लेम किया वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का डिडक्शन, ये दो लाख तक का आपको एग्जाम था, मतलब दो लाख का डिडक्शन आप क्लेम कर सकते थे, तो दो लाख में से आपने एक लाख पचास हज़ार का डिडक्शन यहाँ पे क्लेम किया, तो जितना भी डिडक्शन आप क्लेम करेंगे वो पूरा का पूरा आपका क्या हो जाएगा, लॉस हो जाएगा। और इस लॉस को फिर आप आगे कैरी फॉरवर्ड और सेट ऑफ करोगे तो किस तरीके से आप इस लॉस को इसके Self-Occupied के भी और Let Out में भी अगर मान लीजिए आपको वो हो जाता है, लॉस हो जाता है, तो उस लॉस को भी आप किस तरीके से आगे सेट ऑफ करते हो उसका डिस्कशन भी हम लोगों ने आगे इस वीडियो में यहाँ पर किया हुआ है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर दो टॉपिक डिस्कस करने वाले, एक तो आपको किस तरीके से कौन सा डिडक्शन यहाँ पर मिलेगा Self-Occupied में, दूसरा अगर आपको लॉस हो रहा है house property में in case of let out और in case of self occupied, तो किस तरीके से आप उसको सेट ऑफ करोगे और कैरी फॉरवर्ड करोगे, तो इसका डिटेल भी हम लोगों ने आगे वीडियो में यहाँ पर डिस्कस किया है। तो चलो अपने मेन टॉपिक पे हम लोग आते हैं। अब देखिए, जब हम डिडक्शन की बात करते हैं तो मैंने आपको ये बताया कि deduction from annual value of self occupied house property में आपको दो तरीके की डिडक्शन यहाँ पे देखने को मिलती है। एक या तो होगी अप टू टू लाख और या तो एक होगी अप टू रुपीज़ थर्टी थाउजेंड की। एक साल के अंदर आपको इतनी ही डिडक्शन वहाँ पर मिलती है। Let Out के केस में जब हम बात करते हैं तो Let Out में कोई भी लिमिट नहीं होती, मतलब वहाँ पर अगर आपने प्री पीरियड का इंटरेस्ट कितना भी निकाला हो, आपने पोस्ट पीरियड का इंटरेस्ट कितना भी निकाला हो, ये जितना भी टोटल इंटरेस्ट आपका हो रहा है ये पूरा का पूरा आपको डिडक्शन यहाँ पर क्लेम करने को मिल जाता था। प्री वाले में हम लोग क्या करते थे, वन बाई फाइव ले लेते थे और पोस्ट वाला तो हम लोगों का जो टोटल होता था वो हो जाता था। इन दोनों को मिला करके कितना भी अमाउंट जाए कोई लिमिट यहाँ पर सेट नहीं है। लेकिन Self-Occupied के केस में आपकी Annual Value अगर नील हो रही तो वहाँ पर गवर्नमेंट ने आपके ऊपर एक कंट्रोल लगा दिया कि अब आपको बोल रहे हैं वो कि इतना ही आप यहाँ पर डिडक्ट कर सकते हैं, नहीं तो आपका इंटरेस्ट मान लीजिए दस लाख रुपए पंद्रह लाख रुपए आपका एक बार में आ रहा है, तो आप उतना उतना डिडक्शन अगर क्लेम करते रहोगे तो गवर्नमेंट के हाथ में तो टैक्स का कोई पैसा जाएगा ही नहीं। तो इसीलिए गवर्नमेंट ने कहा कि भैया एक साल में से दो लाख तक का मैक्सिमम आप ले सकते हो या फिर आप तीस हज़ार तक का ले सकते हो। अब कौन कौन सी कंडीशन आपको फुलफिल करनी पड़ेगी दो लाख रुपए का डिडक्शन क्लेम करने के लिए, तो ये देखिए, सबसे पहली चीज़, loan is taken after thirty first March nineteen ninety nine. तो लोन जो है वो आपने कब लिया हो, थर्टी फर्स्ट मार्च 1999 के बाद में लिया हो। इसके बाद एंड फॉर परचेज और कंस्ट्रक्शन, या तो लोन आपने परचेज के लिए लिया हो या फिर आपने लोन कंस्ट्रक्शन के लिए लिया हो। तीसरी चीज़, जो परचेज या कंस्ट्रक्शन आप कर रहे हो वो आपका कंप्लीट हो जाना चाहिए within five years from the end of the previous year in which loan was sanction. जिस प्रीवियस ईयर में आपने लोन लिया उस प्रीवियस ईयर की एंड डेट से लेकर के आगे पाँच साल के अंदर अंदर आपका घर बन करके या फिर घर का जो परचेज है वो आपका हो जाना चाहिए। सपोज अगर आपने मान लीजिए 2018 और 19 का आपका प्रीवियस ईयर चल रहा था, इसमें आपने लोन उठाया। अब इसकी जो लास्ट डेट होगी यानी कि थर्टी फर्स्ट मार्च नाइनटीन, तो थर्टी फर्स्ट मार्च नाइनटीन से लेकर के पाँच साल के अंदर अंदर आपका घर का कंस्ट्रक्शन या फिर परचेज जो है वो कंप्लीट हो जाना चाहिए। और अगर आप ये तीनों कंडीशन को फुलफिल कर देते हो, ठीक है, अगर ये तीनों कंडीशन आपकी फुलफिल होती तो तो आपको देखिए मैक्सिमम एक साल में आप दो लाख रुपए तक का यहाँ पर डिडक्शन क्लेम कर सकते हो। अगर इनमें से कोई भी एक कंडीशन या फिर बाकी की कोई भी कंडीशन सारी की सारी नहीं पूरी होती तो फिर आपको यहाँ पर तीस हज़ार रुपये तक का ही जो डिडक्शन है वो मिलेगा। मान लीजिए कि आपने लोन लिया हो इसके पहले, यानी कि thirty first March nineteen ninety nine के पहले का लोन लिया हो, या फिर आपने परचेज और कंस्ट्रक्शन के लिए लोन लाने करके रिपेयर के लिए लिया हो, रिपेयर के लिए लिया हो, ठीक है, रेनोवेट करने के लिए लिया हो घर को, रिकंस्ट्रक्शन के लिए लिया हो आपने घर उसको लोन को, तो अगर आप परचेज और कंस्ट्रक्शन को छोड़ के किसी और पर्पज़ के लिए अपना लोन लेते हो तो फिर आपको यहाँ पर तीस हज़ार तक का मिलेगा। या फिर आपका जो घर है वो पाँच साल में ना बन करके छः साल सात साल ले रहा है बनने में या फिर परचेज में, तो फिर आपको तीस हज़ार रुपये मिलेगा। तो इन शॉर्ट कहने का मतलब ये है कि या तो कोई एक कंडीशन या कि सारी की सारी कंडीशन अगर फुलफिल नहीं होती तो तीस हज़ार रुपये, अगर सारी फुलफिल हो जाती तो दो लाख रुपये। अब इसमें जो दो लाख रुपए की बात की गई है तो लॉस आपको होगा, जितना भी डिडक्शन आप क्लेम करोगे वो पूरा पूरा आपको लॉस होगा। तो maximum possible loss for a self occupied house is rupees two lakh. मतलब एक साल के अंदर अगर आप Self-Occupied के केस में, मैंने कहा ना कि आप Self-Occupied में आपको जितना भी डिडक्शन आप क्लेम करोगे वो लॉस होगा, तो एक साल के अंदर Self-Occupied के केस में आप मैक्सिमम लॉस दो लाख रुपए तक का ही क्लेम कर सकते हो, क्योंकि दो लाख तक की ही लिमिट यहाँ पर सेट की गई है। अब देखिए यहाँ पर ये वाला जो एग्जांपल है ये मैंने आपसे deduction from annual value of let out property के केस में आपसे डिस्कस किया था। प्री और पोस्ट का पूरा मैंने वहाँ पर डिस्क्रिप्शन आपको दिया था कि किस तरीके से आप प्री का कैलकुलेशन करते हो, किस तरीके से आप पोस्ट का कैलकुलेशन करते हो। तो मैं अब वो आपसे डिस्कस नहीं करने वाला हूँ। अगर आपको वो चीज़ समझनी है तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला हो, आप वहाँ पर जाकर के उसको देख सकते हैं। यहाँ पर मैं बस आपको ये दिखाना चाह रहा हूँ कि किस तरीके से आप लोग उस लिमिट को निकालते हो। तो अगर वहाँ पर आप देखें तो यहाँ पर मैंने क्या किया हुआ था, एक तो आपका कंस्ट्रक्शन के लिए लोन था, ठीक है, तो एक कंडीशन हम लोगों की यहाँ पर पूरी हो गई, क्योंकि कंस्ट्रक्शन बोला ना कंस्ट्रक्शन के लिए, तो एक कंडीशन हम लोगों की यहाँ पर फुलफिल हो गई। दूसरी चीज़ देखिए, यहाँ पर लोन लिया गया है एक फरवरी 2018 को और कंस्ट्रक्शन यहाँ पर कंप्लीट हो रहा है बीस और इक्कीस में, ठीक है, कंस्ट्रक्शन हम लोगों का कंप्लीट हुआ बीस और इक्कीस में, लोन उठाया गया फर्स्ट फेब अट्ठारह में, यानी कि पाँच साल वाली जो कंडीशन है वो भी यहाँ पर पूरी हो गई। उसके बाद लोन जो लिया गया वो फर्स्ट फेब एटीन को लिया गया, यानी कि थर्टी फर्स्ट मार्च नाइनटीन नाइनटी नाइन के बाद ही तो आया, तो ये कंडीशन भी पूरी हो गई। तो मतलब तीनों कंडीशन जब पूरी होती है तो हम लोगों को यहाँ पर दो लाख रुपए तक का डिडक्शन क्लेम हम लोग कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैंने आपको प्री का कैलकुलेशन भी दिखाया था, पोस्ट का कैलकुलेशन भी दिखाया था। प्री का यहाँ पर लोन आपका अमाउंट है दस लाख रुपए और इंटरेस्ट आप पे कर रहे हो छः परसेंट पे।
तो टोटल 26 मंथ्स का हम लोगों का प्री का था और 10 साल 10 लाख रुपए पे अगर आप 6 परसेंट का निकालोगे 26 महीने के लिए तो आपका यहाँ पर निकला था एक लाख तीस हज़ार रुपये और इसका हम वन बाई फाइव क्लेम करते हैं, तो यानी कि छब्बीस हज़ार रुपये पर ईयर आपको मिलेगा। किस साल से? जब आपका घर बन करके तैयार हुआ है उस प्रीवियस ईयर से आप इसको क्लेम करना स्टार्ट करोगे। यानी कि आपका घर बन करके तैयार हुआ है बीस और इक्कीस में, तो यहाँ से आप इसको क्लेम करना स्टार्ट करोगे तो प्री पीरियड का आपका एक दो देखिए छब्बीस हज़ार यहाँ पे मिलेगा, फिर इसके बाद छब्बीस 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 करके ये आपको मिलता है। पोस्ट पीरियड की बात करें तो यहाँ पर देखिए साठ हज़ार रुपये इसका ये निकला था, क्योंकि बीस और इक्कीस में साठ हज़ार रुपये ये हुआ था और इक्कीस बाईस में आपने लोन का रिपेमेंट कर दिया है, फुल ये लोन इज फुली रिपेड, तो यानी कि छः महीने का हम लोगों ने इसका निकाला था, अप्रैल से लेकर के अक्टूबर तक का। तो लोन का हम लोगों ने छः महीने का ही निकाला था, तो साठ हज़ार रुपये पूरे साल का था, तो तीस हज़ार रुपये छः महीने का निकला था। तो यहाँ पर टोटल इंटरेस्ट जो आपको मिल रहा था ये देखिए एट्टी सिक्स थाउजेंड आपको यहाँ पर पूरा मिला। उसके बाद सेकेंड ईयर में आपको फिफ्टी सिक्स मिला, फिर उसका ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स और ट्वेंटी सिक्स। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पर हम लोगों की वो तीनों कंडीशन फुलफिल हो रही थी, तो हम लोगों को मैक्सिमम जो लॉस हम लोग, मैक्सिमम जो डिडक्शन हम लोग क्लेम कर सकते थे वो दो लाख तक का क्लेम कर सकते थे। यहाँ पर टोटल इंटरेस्ट का अमाउंट देखिए एट्टी सिक्स थाउजेंड। मैंने आपसे ये कहा कि जब आप Let out की बात करते हो तो Let out में आप प्री का अलग से मेंशन करते हो यहाँ पे, और पोस्ट का जो इंटरेस्ट होगा वो आप अलग से मेंशन करते हो। लेकिन जब हम सेल्फ ऑक्यूपाइड में आते हैं तो यहाँ पर हम प्री और पोस्ट को मर्ज करके एक ही नाम से बोल देते हैं, इंटरेस्ट ऑन लोन करके, ठीक है। इंटरेस्ट ऑन लोन इन दोनों को ऐड करके हम लोग यहाँ पर कर देते हैं। मतलब ये जो 86 आपको दिख रहा है, आप अपने क्वेश्चन में इसको दिखाओगे। कहने का मतलब ये है कि 86,000 आपका टोटल इंटरेस्ट बना, दो लाख तक का मैक्सिमम आप क्लेम यहाँ पर कर सकते हो, तो यानी कि 86,000 भी आप क्लेम कर सकते हो। तो आपको अलाउ कितना होगा, 86,000 हो जाएगा आराम से। इसके बाद अगर मान लीजिए यहाँ पर दूसरे साल में देखिए, दूसरे साल में 56,000 हो रहा है, तो ये भी दो लाख से कम है, तो ये भी आप क्लेम कर सकते हो। उसके बाद 26 26 26 ये भी आप क्लेम कर सकते हो। तो अलाउेबल इंटरेस्ट आपका कितना होगा, जितना आपका टोटल इंटरेस्ट निकला है ये आपका पूरा का पूरा अलाउेबल हो जाएगा। इन केस मान लीजिए कि तीनों कंडीशन में से कोई एक कंडीशन या वो जो बाकी जितनी कंडीशन थी वो फुलफिल ना होती, तब आपका यहाँ पर लिमिट कितनी सेट हो जाती, तीस हज़ार रुपये की। तो यहाँ पर आपका एट्टी सिक्स थाउजेंड का इंटरेस्ट बना, लेकिन अलाउ आपको कितना होता है यहाँ पे, तीस हज़ार रुपये ही मैक्सिमम होता। मान लीजिए रिपेयर के लिए लिया था आपने लोन, ठीक है, या फिर आपका पाँच साल में बन करके छः साल में कंस्ट्रक्शन उसके कंस्ट्रक्शन के लिए तैयार हुआ था, तो कोई भी कंडीशन अगर फुलफिल नहीं होती तो यहाँ पर तीस हज़ार का बनता। तो एट्टी सिक्स थाउजेंड की जगह इस बार आप क्लेम करते तीस हज़ार रुपये मैक्सिमम, और जो बचा हुआ था वो आपका डूब जाता। इसके बाद दूसरे साल में फिफ्टी सिक्स की जगह भी आप कितना क्लेम करते हैं, थर्टी सिक्स थाउजेंड, ये थर्टी थाउजेंड क्लेम करते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपका ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड है, तो ये आप आराम से क्लेम कर सकते हो क्योंकि ये तीस हज़ार रुपये से कम है। तो ये आपका तब होता जब आपकी कोई कंडीशन यहाँ पर फुलफिल ना होती, तब आपको तीस हज़ार रुपये का वहाँ पर डिडक्शन मिलता। इसके बाद थोड़ा सा और हम लोग इसको आगे बढ़ाते हैं और ये देखिए, यहाँ पर लोन का जो अमाउंट है वो मैंने चेंज कर दिया, इसको 10 लाख से कर चेंज करके 20 लाख रुपए लोन का कर दिया और यहाँ पर इंटरेस्ट को भी बढ़ा दिया, 6% से 12% कर दिया। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर 26 महीने का प्री पीरियड का 26 महीने का जब आप 20 लाख रुपए पे 12% के हिसाब से निकालोगे तो आपका टोटल जो इंटरेस्ट बनेगा वो पाँच लाख बीस हज़ार रुपये बनेगा। इस पाँच लाख बीस हज़ार रुपये का वन बाई फाइव अगर हम करेंगे तो हमको मिलेगा एक लाख चार हज़ार रुपये पर ईयर। ठीक है, जैसे वहाँ पर छब्बीस हज़ार मिल रहा था, यहाँ पर एक लाख चार हज़ार रुपये पर ईयर का हमारा प्री पीरियड का इंटरेस्ट बन रहा है। दूसरी चीज़ पोस्ट पीरियड की बात करें तो पहले तो हम लोग 20 लाख रुपए पे 12% के हिसाब से निकालेंगे तो ये हम लोगों का निकलेगा टू लाख फोर्टी थाउजेंड पूरे साल का। अब उसमें भी हम लोगों ने अगले साल में जब हम आए थे यानी कि 2021 से लेकर के 22 के प्रीवियस ईयर में, तो इसमें हम लोगों ने लोन का रिपेमेंट कर दिया था आधे ही साल में, तो छः महीने का इंटरेस्ट बना था हमारा, तो दो लाख चालीस हज़ार आपका इसमें बनेगा और नेक्स्ट ईयर में जब आप आओगे तो आपका एक लाख बीस हज़ार रुपये बनेगा। अब अगर हम बात करें कि टोटल हम लोगों का इंटरेस्ट कितना बन रहा है, तो अगर आप 2020 से लेकर 21 की बात करो तो यहाँ पर एक लाख चार हज़ार और प्लस दो लाख चालीस हज़ार, तो टोटल आपका इंटरेस्ट बना three lakh forty four thousand का। अब three lakh forty four thousand का यहाँ पर बना, उसके बाद दूसरे साल में एक लाख चार हज़ार और एक लाख बीस हज़ार, ये हो गया आपका दो लाख चौबीस हज़ार। फिर उसके बाद एक लाख चार हज़ार और आपने लोन का रिपेमेंट कर दिया तो पोस्ट पीरियड का इंटरेस्ट तो कुछ बनता ही नहीं है। ठीक है, इसी तरीके से यहाँ पर भी आपका कुछ नहीं बनेगा। तो जब आप अलाउेबल इंटरेस्ट देखोगे तो आपको यहाँ पर अलाउड कितना था, दो लाख रुपए तक आपको अलाउड था। टोटल इंटरेस्ट आपका बना three lakh forty four thousand. तो three lakh forty four thousand अगर आपका पूरा का पूरा बना है और आपको अलाउड से दो ही लाख रुपए है तो इसका मतलब आप क्लेम कितना कर पाओगे, मैक्सिमम दो लाख रुपए ही आप क्लेम कर पाओगे। तो जब भी आपका टोटल इंटरेस्ट इस लिमिट को क्रॉस कर जाएगा तो आपको सिर्फ और सिर्फ ये लिमिट वाला जो अमाउंट है यही आपको अलाउड होगा। दूसरे साल में देखिए, दूसरे साल में दो लाख चौबीस हज़ार है तो यहाँ पर भी आपको क्या मिल रहा है, दो लाख का ही मिलेगा। इसके बाद एक लाख चार हज़ार है आपका टोटल इंटरेस्ट। अब एक लाख चार हज़ार आपके दो लाख रुपए से कम है तो इसका मतलब आपको टोटल पूरे के पूरे इंटरेस्ट का यहाँ पर डिडक्शन मिल जाएगा। इस तरह से बाकी में भी आपको एक लाख चार हज़ार और एक लाख चार हज़ार का यहाँ पर मिल जाएगा। तो देखिए, ये कहने का मतलब ये है कि जब आपको Self-Occupied Property होती है तो सेल्फ ऑक्यूपाइड में आपको Annual Value निल का जो सरकार है वो बेनिफिट दे रही है। तो Annual Value निल होगी तो इसका मतलब आप डिडक्शन जब क्लेम करोगे तो आपको लॉस होता है वहाँ पे। तो लॉस के केस में देखिए क्या होता है कि मान लीजिए आपने बहुत बड़ा एक घर बना लिया, अब बहुत बड़ा घर बनाने में लोन भी ज़्यादा लगा होगा, उस लोन पे ज़्यादा इंटरेस्ट भी आपने पे किया होगा, तो अगर आप इतना ज़्यादा इसका डिडक्शन का क्लेम करते रहोगे तो सरकार के पास में टैक्स का पैसा कुछ आएगा नहीं, क्योंकि जितना भी लॉस आपका हो रहा है इसको आप अल्टीमेटली क्या करोगे, सेट ऑफ करोगे बाकी हेड के इनकम से, तो गवर्नमेंट के पास में टैक्स पहुंचेगा ही नहीं इस तरीके से। इसीलिए गवर्नमेंट ने कहा कि हम आपको सिर्फ दो ही लाख तक का केस यहाँ पर सेल्फ ऑक्यूपाइड के केस में देंगे, मतलब इतना आप टैक्स दो लाख रुपए पे बचा सकते हो, बाकी आपको देना पड़ेगा। तो सिर्फ इतनी लिमिट हमने सेट कर दी। तो ये इस तरीके इसलिए गवर्नमेंट ने इस, ये जो लिमिट को सेट किया, इसलिए गवर्नमेंट ने यहाँ पर सेट किया हुआ है। तो यहाँ पर हम लोगों ने ये देख लिया कि आपको दो लाख रुपए तक की लिमिट कब मिलेगी और तीस हज़ार रुपये तक की जो लिमिट है वो कब तक मिलेगी। इसके बाद हम लोग ये बात कर लेते हैं कि अगर आपको मान लीजिए lossfromhouseproperty हो रहा है, अभी lossfromhouseproperty आपका Let out के केस में भी हो सकता है और Self-Occupied Property के केस में भी हो सकता है। Let out के केस में देखिए कब होगा। मान लीजिए कि Let out के केस में आपकी Annual Value निकल करके आई थी वन लाख फिफ्टी थाउजेंड और यहाँ पर आपने सबसे पहले डिडक्शन क्लेम किया, तो डिडक्शन में मान लीजिए आपने थर्टी परसेंट पहले लिया होगा, तो थर्टी परसेंट इसका हो गया वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का फोर्टी फाइव थाउजेंड। इसके बाद दूसरा डिडक्शन आपने क्लेम किया अपने इंटरेस्ट का, जो कि प्री पीरियड का अलग से आपने लिया होगा, पोस्ट पीरियड का आपने अलग से लिया होगा। तो प्री पीरियड और पोस्ट पीरियड का मान के चलिए कि यहाँ पर मिला करके एक लाख बीस हज़ार रुपये था, ठीक है। टोटल इंटरेस्ट आपने एक लाख बीस हज़ार रुपये क्लेम किया और पैंतालीस हज़ार रुपये आपका इसका था, थर्टी परसेंट का था। तो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड की Annual Value और फोर्टी फाइव थाउजेंड और वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड यहाँ पर नेगेटिव में, तो वन लाख सिक्सटी फाइव थाउजेंड ये हो गया। तो fifty one lakh fifty thousand minus one lakh sixty five thousand, तो माइनस फिफ्टीन थाउजेंड का यहाँ पर आपका क्या बन जाएगा, ये आपका बनेगा लॉस, ठीक है। ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा total loss, loss from house property in case of let out building. तो ऐसा नहीं कि Let out में आपको लॉस नहीं हो सकता, Let out में भी लॉस हो सकता है अगर आपका डिडक्शन एक्सीड कर जाए आपकी Annual Value को। दूसरी चीज़ Self-Occupied की बात करें तो वहाँ तो लॉस ही लॉस होता है। तो जो लॉस आपको हो रहा है house property से, उस लॉस को आप कैसे सेट ऑफ कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पे जो पूरी थ्योरी लिखी है इसको मैं ऐसे ही समझा दे रहा हूँ आपको। चाहे आपका Let out का लॉस हो, चाहे आपका Self-Occupied का लॉस हो, दोनों को सेट ऑफ करने की जो तरीका है वो एज इट इज सेम है। तो मान लीजिए आपका, आपका जो प्रीवियस ईयर चल रहा था ट्वेंटी वन से लेकर के ट्वेंटी टू का आपका प्रीवियस ईयर यहाँ पर चल रहा था, इसमें आपको कोई भी लॉस हुआ, कोई भी यहाँ पर आपको मान लीजिए आपको Let out का केस ले लेते हैं ताकि आपको ज़्यादा सही से समझ पाएँ, क्योंकि उसमें Self-Occupied में दो लाख को क्रॉस ही नहीं करेगा। मान लीजिए यहाँ पर आपका साढ़े चार लाख रुपए का लॉस होता है, ठीक है, ये आपका लॉस है, lossfromhouseproperty इक्कीस और बाईस के प्रीवियस ईयर में। अब ये जो लॉस हुआ है इसको आप सेट ऑफ करने के लिए जाओगे, तो सेट ऑफ करने के लिए सबसे पहले आप क्या करोगे, एनी अदर house property, ठीक है, income from any other house property. तो अगर आपके पास में कोई और घर है और उस house property से आपको इनकम हुई है, तो पहले तो आप उसको पकड़ोगे और उसकी इनकम से आप इसको सेट ऑफ करने की कोशिश करोगे। इन केस मान लीजिए कि कुछ लॉस यहाँ पर बच जाता है, ठीक है, सपोज यहाँ पर इसमें जो इनकम आपको थी वो इनकम आपके पास में सपोज यहाँ पर थी वन लाख फिफ्टी थाउजेंड की, ठीक है, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड की इनकम आपके दूसरे house property से आपको हुई थी। तो अब यहाँ पर अगर वन लाख फिफ्टी थाउजेंड की इनकम आपको हुई है तो आप साढ़े चार लाख रुपए में कितना सेट ऑफ कर पाओगे, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का ही सेट ऑफ कर पाओगे। इसका मतलब अभी भी आपके पास में कितना लॉस बचा हुआ है, तीन लाख रुपए का, क्योंकि साढ़े चार लाख रुपए में से डेढ़ लाख रुपए आपने सेट ऑफ कर दिया किसी और house property से, तो अब आपके पास में लॉस कितना बचा, तीन लाख रुपए का बचा। अब ये तीन लाख रुपए का आप उसी प्रीवियस ईयर में चल रहे हैं, देखिए अभी हम लोग इक्कीस और बाईस की बात कर रहे हैं, ये टोटल जो हम लोग बात कर रहे हैं इक्कीस बाईस की कर रहे हैं, अभी हम लोगों ने इसे सेट ऑफ की बात करी, कैरी फॉरवर्ड के भी आगे करेंगे। इसके बाद अगर आपका लॉस कुछ बच जाता है तो उस लॉस को आप लोग किसी और हेड में सर्च करोगे, एनी Other head, any other head of income, जैसे मान लीजिए सैलरीज हो गया, ठीक है, profit and gain from business and profession हो गया, कैपिटल गेन हो गया, अदर सोर्सेज हो गए, तो आप इनको पकड़ोगे। लेकिन आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जब आप किसी और हेड में जाकर के ढूंढोगे आपके इसको लॉस को सेट ऑफ करने के लिए, तो मैक्सिमम लॉस जो आप सेट ऑफ कर सकते हो वो 2 लाख रुपए तक का ही सेट ऑफ कर सकते हो। ये लिमिट फिक्स है कि house property उसमें अगर किसी और इन, उसकी house property की इनकम से अगर आप सेट ऑफ कर रहे हो तो वहाँ तो कोई लिमिट नहीं है, लेकिन किसी और अदर हेड को अगर आप पकड़ेंगे तो वहाँ पर 2 लाख रुपए तक की मैक्सिमम आप एडजस्ट कर सकते हो। तो 3 लाख में से यहाँ पर आपका कितना सेट ऑफ होगा, 2 लाख रुपए ही होगा। इसका मतलब अभी भी जो आपका लॉस है वो 1 लाख रुपए यहाँ पर बचा हुआ है। तो अब ये 1 लाख रुपए का लॉस हम लोग कहाँ लेकर के जाएंगे, क्योंकि इस प्रीवियस ईयर के जितने भी हेड थे उनकी इनकम तो हम लोगों ने खत्म कर दी। अब ये 1 लाख रुपए का लॉस हम लोग क्या करेंगे, इसको हम लोग कैरी फॉरवर्ड करेंगे, और ये कैरी फॉरवर्ड हम लोग कर सकते हैं मैक्सिमम 8 असेसमेंट ईयर तक, ठीक है, मैक्सिमम 8 असेसमेंट ईयर तक कर सकते हैं। और अगले साल में अब हम जाएंगे, मतलब अब हम जब जाएंगे 2022 से लेकर के 23 के प्रीवियस ईयर में, ठीक है, 2022 से लेकर के 23 के जब प्रीवियस ईयर में हम जाएंगे तो वहाँ पर हम इस 1 लाख रुपए के लॉस को एडजस्ट कर सकते हैं। लेकिन कैरी फॉरवर्ड वाला लॉस अगर आप एडजस्ट करोगे तो आप सिर्फ और सिर्फ house property की इनकम से ही एडजस्ट कर सकते हो, किसी और हेड में नहीं जा सकते। तो इस तरीके से होता है हमारा लॉस का एडजस्टमेंट। अब यहाँ पर थ्योरी देख लेते हैं। तो थ्योरी में देखिए क्या बोले, loss from house property in the current assessment year can be set off first against income from any other house property and the balance if any can be set off against income from any other head maximum rupees 2 lakh in the same assessment year. However, if there is still left any unabsorbed losses, जो 1 लाख रुपए का हम लोगों का अनएब्जॉर्ब्ड लॉस बचा था from house property from the current assessment year, it can be carry forwarded for 8 assessment year to be set off against income from the house property only. तो कहने का मतलब यह है कि जो भी आपको लॉस हुआ उस लॉस को आप सबसे पहले करंट ईयर की, ठीक है, करंट, इसको मैंने शॉर्ट में लिख दिया करंट असेसमेंट ईयर के income from house property से आप एडजस्ट करने की कोशिश करोगे, बच जाएगा तो आप किसी अदर हेड में जाओगे, अदर हेड में आप मैक्सिमम 2 लाख रुपए तक की एडजस्ट कर सकते हो। इसके बाद भी अगर कुछ मान लीजिए बैलेंस बच जाता है तो उस बैलेंस को आप 8 असेसमेंट ईयर तक यहाँ पर कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो। और कैरी फॉरवर्ड वाला जो आपका ये लॉस होगा 1 लाख रुपए, वो आपका सिर्फ और सिर्फ आपको किस उसमें एडजस्ट कर सकते हो, सिर्फ और सिर्फ house property की इनकम से ही आप उसको सेट ऑफ कर सकते हो, किसी और हेड में आप उसको ले जाकर के नहीं घुसाओगे। अब ये दोनों के लिए एप्लीकेबल होता है, चाहे आप इसकी Let out की बात करिए चाहे आप Self-Occupied की बात करें। लेकिन Self-Occupied में ये 8 असेसमेंट ईयर तक जाता ही नहीं है, क्योंकि देखिए आपको मैक्सिमम लॉस कितना परमिसेबल है, दो लाख रुपए तक का। एक साल में मैक्सिमम लॉस हम लोगों ने कितना देखा था? दो लाख रुपए तक का। तो अगर आपकी मान लीजिए house property से इनकम जीरो भी होती किसी और house property से, तो आप किसी और हेड में इसको लेकर के जाओगे, दो लाख रुपए तक का आप किसी और उसमें हेड में एडजस्ट कर सकते हो, तो दो लाख रुपए तक का आप उसमें एडजस्ट कर दोगे। इन केस मान लीजिए कि आपके पास में किसी और हेड के अंदर में दो लाख रुपए तक की इनकम है ही नहीं, तो फिर आपका ये जो बचा हुआ लॉस होगा फिर आपका एट असेसमेंट ईयर तक जाएगा। लेकिन नॉर्मली Self-Occupied के केस में वो करंट असेसमेंट ईयर में ही खत्म हो जाता है, ठीक है। Let out वाला जो लॉस है वो थोड़ा सा कैरी फॉरवर्ड हो सकता है। तो ये हम लोगों ने देख लिया कि किस तरीके से आपकी दो लाख और तीस हज़ार वाली जो डिडक्शन है वो आपको मिलती है। दूसरी चीज़, lossfromhouseproperty अगर आपको हो रहा है तो किस तरीके से आप उसको एडजस्ट करते हैं। अब यहाँ पर हम मैंने आपको स्टार्टिंग बता दी कि सेक्शन 22 से लेकर के 27 के बीच में हम लोगों की house property कवर होती है। तो सारे के सारे जितने भी टॉपिक हैं, एक एक टॉपिक मैंने यहाँ पर डिटेल में आपसे डिस्कस कर लिया है। सारे वीडियोस आपको लिंक में इसमें डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, सारे वीडियोस आप जाकर के वहाँ पर देख सकते हैं, सब सीक्वेंस में पड़े हुए हैं। और इसी के साथ हम लोगों का जो income from house property का चैप्टर है ये कंप्लीट होता है, ठीक है। कोई भी आपका डाउट हो इस पूरे चैप्टर से रिलेटेड, कहीं पर भी आपको कोई भी डाउट हो रहा हो तो आप COMMENT करके मुझसे पूछ सकते हैं। बाकी अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसको LIKE करना मत भूलिएगा, साथ में channel को SUBSCRIBE जरूर कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ फिर अब आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.